Hello everyone, welcome to KV Teachers Guild. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे सेकेंड Class-2 Maths का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है प्लेइंग विद Lines, Lines के साथ खेलना। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पिक्चर आपको गिवन है जिसमें कुछ बच्चे आपको दिखाई देंगे जो अलग-अलग आसन कर रहे हैं और ये है उनके योगा टीचर। उसके बाद क्वेश्चंस हैं, लेकिन क्वेश्चंस को करने से पहले चार तरह की जो Lines होती हैं एक बार उन्हें हम रिवाइज करते हैं। सो, सबसे पहले है स्टैंडिंग Lines. स्टैंडिंग या फिर इन्हें हम कहते हैं वर्टिकल Lines, दोनों ही नाम है इनके, स्टैंडिंग और वर्टिकल Lines. देखो ये होती है स्टैंडिंग Lines, ऐसे बिल्कुल सीधी, ये स्टैंडिंग लाइन है, ये भी एक स्टैंडिंग लाइन है। लेंथ कितनी भी हो सकती है लेकिन बिल्कुल सीधी हो। ये सभी स्टैंडिंग Lines हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर आती है स्लीपिंग Lines. स्लीपिंग या फिर इन्हें हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल Lines. Lines ये दोनों इनके नाम हैं, स्लीपिंग या फिर हॉरिजॉन्टल Lines. और ये होती है स्लीपिंग Lines, बिल्कुल सीधी इस तरीके से, कितनी भी छोटी हो कितनी भी बड़ी हो, ऐसे। ये सभी स्लीपिंग Lines हैं। ओके, स्लीपिंग या फिर हॉरिजॉन्टल Lines. इसके बाद आती है slanting Lines. Slanting Lines, slanting Lines भी सीधी होती है लेकिन ये थोड़ी सी झुकी हुई होती है इस तरीके से। ये एक स्लांटिंग लाइन है, ये भी एक स्लांटिंग लाइन है, ये एक स्लांटिंग लाइन है। कैसे भी हो सकती है, थोड़ी सी भी झुकी हो लेकिन बिल्कुल सीधी नहीं होनी चाहिए। ऐसे अगर सीधी हो गई तो ये स्टैंडिंग लाइन हो जाएगी। और देखो ये स्लांटिंग लाइन है लेकिन अगर ये बिल्कुल सीधी हो जाती है ऐसे तो फिर ये स्लीपिंग लाइन हो जाएगी। ठीक है, तो ये सभी है स्लांटिंग Lines. क्लियर। और इसके बाद आती है curved Lines, number 4 curved Lines. देखो ये सभी है कर्व्ड Lines, थोड़ी राउंड हो जो ऐसे, ये भी कर्व्ड है, सीधी नहीं होनी चाहिए, ये कर्व्ड है। सर्कल अगर आप बनाएं, ये पूरी कर्व्ड लाइन का बना है, ये कर्व्ड लाइन है, ये कर्व्ड लाइन है, ये कर्व्ड लाइन है। ठीक है, ये सभी है कर्व्ड Lines. तो ये चार तरह की Lines होती हैं, चारों के नाम आपको पता हो और इनको आप आइडेंटिफाई कर सके, उसके बाद ही आप चैप्टर को कंप्लीट कर पाएंगे, क्वेश्चंस को आंसर कर पाएंगे। सबसे पहले होती है स्टैंडिंग या फिर वर्टिकल Lines. ये सब है स्टैंडिंग Lines. स्टैंडिंग मतलब सीधी खड़ी हुई Lines, जैसे आप खड़े होते हैं उस तरह से बिल्कुल। नेक्स्ट स्लीपिंग और हॉरिजॉन्टल Lines. स्लीप मतलब होता है सोना, तो जब आप सोते हैं लेटकर इस तरीके से सोते हैं, तो ये सभी है स्लीपिंग Lines और इनका दूसरा नाम है हॉरिजॉन्टल Lines.
उसके बाद आती है स्लांटिंग Lines. स्लांटिंग मतलब झुकी हुई, तिरछी Lines, तो ये सभी है स्लांटिंग Lines. और लास्ट में आती है कर्व Lines, जो सीधी ना हो, स्ट्रेट ना हो, जिनमें कर्व हो, घुमावदार Lines. एक बार फिर से फाइनली रिवाइज करते हैं। फर्स्ट is standing Lines या फिर वर्टिकल Lines, इन्हें वर्टिकल Lines भी बोलते हैं, ये स्टैंडिंग Lines होती है। दूसरी है स्लीपिंग Lines या फिर इन्हें बोलते हैं हॉरिजॉन्टल Lines, ये एक वर्टिकल लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन है। उसके बाद नंबर थ्री स्लांटिंग Lines, ये स्लांटिंग Lines होती है और ये है कर्व्स, कर्व Lines. ओके, अब हम आते हैं क्वेश्चंस पर। तो let us do, में पहला क्वेश्चन है number A, circle the asanas with standing और वर्टिकल Lines. उन आसन्स को सर्कल करिए जिनमें स्टैंडिंग या इसको हम वर्टिकल Lines भी बोलते हैं, जिनमें स्टैंडिंग या वर्टिकल Lines हो। तो देखो ये एक स्टैंडिंग लाइन है यहाँ पर इस आसन में, इस लड़की के जो हैंड्स हैं, ये हाथ है, ये बिल्कुल सीधे हैं ऐसे, तो इसमें स्टैंडिंग लाइन है, इसे आप सर्कल करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ ये लड़की जो सूर्य नमस्कार कर रही है, इसमें ये स्टैंडिंग लाइन है, ये देखो, सॉरी चलो बाद में करेंगे, ये एक स्टैंडिंग लाइन है, ये बिल्कुल सीधी लाइन, जैसे वो खड़ी है बिल्कुल सीधे खड़ी है, तो ये भी वर्टिकल या फिर स्टैंडिंग Lines है। इन दोनों आसन को आप सर्कल करेंगे, इसे और इसे ऐसे, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, tick the asanas with both vertical and slanting Lines. अब उन आसन्स को टिक करिए जिनमें वर्टिकल सीधी Lines भी है और स्लांटिंग Lines भी हैं, झुकी हुई Lines भी है। तो चलो इसको देखते हैं। देखो इसमें इस बच्चे की जो पोजीशन है सर से लेकर पैर तक, वो एक स्लांटिंग लाइन है, लेकिन अगर आप इसके हाथ देखें, हाथ भी वैसे स्लांटिंग है, आप वर्टिकल नहीं कह सकते हैं। इस आसन को छोड़ देते हैं, देखो यहाँ पर आते हैं, इस आसन में मिल जाएगी आपको। ये तो पूरी स्लांटिंग लाइन है जैसे वो खड़ा है, और अगर ये पैर आप देखें इसका, ये बिल्कुल सीधा है, मतलब ये एक वर्टिकल लाइन है, स्टैंडिंग लाइन है, तो इसे आप टिक कर देंगे। इस आसन में दोनों Lines हैं। फिर और किसमें है कि वर्टिकल भी हो और स्लांटिंग भी हो, इसमें है। देखो यहाँ पर ये तो स्टैंडिंग लाइन है पूरी, लेकिन अगर आप इसके पैर देखेंगे, देखो ये एक स्लांटिंग लाइन है, पैर अगर ये देखो या फिर ये वाला पैर देखो, दोनों ही तिरछी Lines हैं। स्ट्रेट लाइन अगर हम ड्रॉ करें, ये भी स्लांटिंग लाइन है और ये पैर ये भी स्लांटिंग लाइन में है, जबकि ये पूरा स्टैंडिंग लाइन है, वर्टिकल लाइन है। तो इसे भी आप सर, स्टार, इसको भी, इस पर भी टिक लगाएंगे क्योंकि इस आसन में भी दोनों Lines हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे है cross the asanas which have curved Lines. उन आसन्स को क्रॉस करिए जिसमें कर्व्ड Lines हैं। देखो ये एक कर्व्ड लाइन है, जैसे इस बच्चे की बॉडी है सर से लेकर पैर तक, तो इसको आप क्रॉस करेंगे, इसमें कर्व Lines हैं। उसके बाद यहाँ पर इसमें ये कर्व लाइन है ऊपर हाथ से लेकर नीचे, इसको क्रॉस करेंगे, क्रॉस। यहाँ पर भी ये कर्व लाइन है ऐसे, तो इसको भी आप क्रॉस करेंगे, ठीक है। तो जिन आसन में, आसन में कर्व Lines हैं उनको आपको क्रॉस करना है। यहाँ पर भी कर्व लाइन है, अगर आप इसको देखो, इस बच्चे को ध्यान से देखो, देखो ये, ये कैसी लाइन है, अगर इसको हम देखें इस बॉडी पार्ट को, ये भी कर्व्ड है, तो इसको भी आप क्रॉस कर सकते हैं, ठीक है। वैसे उसने सिर्फ कर्व्ड पूछा है तो इन तीन को ही हम करेंगे। इसमें कर्व्ड लाइन भी है, स्ट्रेट भी है और इसमें स्लैंटिंग Lines भी है, स्टैंडिंग भी है, स्लैंटिंग भी है और कर्व भी है इस आसन में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। D, put a star along the asanas that have sleeping और हॉरिजॉन्टल Lines. कौन से आसन्स में स्लीपिंग, स्लीपिंग Lines यानी कि ऐसी, या स्लीपिंग को हम हॉरिजॉन्टल Lines भी बोलते हैं, वो Lines हैं, उन्हें आपको स्टार बनाना है वहाँ पर। तो देखो इसके हैंड्स में यहाँ पर ये कैसी लाइन है, स्लीपिंग लाइन है, तो यहाँ पर आप स्टार बनाएंगे। और कहाँ पर है ये, यहाँ पर एक स्लीपिंग लाइन है, यहाँ पर आप एक स्टार बना देंगे, ये स्टार है, ठीक है। इन दोनों में स्लीपिंग Lines हैं। Next, try some of these asanas. इन, ये कुछ आसन्स हैं, इन्हें आप ट्राई करेंगे और डिस्कस करेंगे कि आप कौन सी Lines नोटिस करते हैं इन आसन को करते समय। ओके, एक बार फिर से देख लेते हैं, कुछ आसन्स गिवन है और उनमें आपको बताना है किस तरह की Lines हैं। Lines हमें पता है चार तरह की Lines होती है। ये है स्टैंडिंग लाइन या फिर इसे हम बोलते हैं वर्टिकल लाइन, फिर ये है स्लीपिंग लाइन या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन, ये होती है स्लैंटिंग Lines और ये होती है कर्व लाइन, कैसा भी कर्व हो जहाँ पर सीधी लाइन ना हो, ठीक है। तो आपको कहा गया था उन आसन के को सर्कल करिए जिनमें स्टैंडिंग या फिर वर्टिकल Lines हैं। तो इसमें वर्टिकल लाइन है, ये स्टैंडिंग लाइन, और यहाँ पर इसमें ये स्टैंडिंग लाइन है, इन दोनों को हमने सर्कल किया। उसके बाद टिक करना था उन आसन्स को जिनमें वर्टिकल भी है, मतलब स्टैंडिंग लाइन भी है और स्लैंटिंग भी है, दोनों Lines होनी चाहिए, उन्हें आपको टिक करना है। तो हमने इसे टिक किया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर यह आपको दिखाई गई है स्लैंटिंग लाइन है और इस बच्चे का हाथ या फिर इस पैर को आप देखें, ये एक स्टैंडिंग लाइन है, ये सीधी पोजीशन में है, हाथ इसने सीधा रखना है बिल्कुल स्टैंडिंग पोजीशन में, वर्टिकल लाइन की तरह। तो इसे हमने टिक किया और किस आसन को टिक किया, इस आसन को।
इसमें स्टैंडिंग तो है ही, ये स्टैंडिंग लाइन है, वर्टिकल लाइन है, और इसके पैरों में, ये दोनों ही पैरों में एक दो स्लांटिंग Lines हैं, ठीक है। तो इसे हमने टिक भी किया और इसको सर्कल भी किया। फिर क्रॉस करना था उन आसन को जिनमें कर्व Lines हैं, तो इन तीनों को हमने क्रॉस किया। इसमें ये कर्व लाइन है, इसमें ये कर्व लाइन है और यहाँ पर ये कर्व लाइन है, सीधी नहीं है, थोड़ी सी राउंड है लाइन। अगर आप देखो, इसे आप स्केल से नहीं ड्रॉ कर सकते। नेक्स्ट, स्टार लगाना था उन आसन पर जिनमें स्लीपिंग या फिर हॉरिजॉन्टल Lines हैं, तो ये दो स्टार्स हमने लगाए हैं, ये स्लीपिंग या हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये एक स्लीपिंग या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन है। ओके, चलो आगे आते हैं। Now what is straight? Straight क्या है? स्ट्रेट मतलब होता है बिल्कुल सीधा, जिसमें थोड़ा भी कर्व ना हो, जिसे आप स्केल से ड्रॉ कर सके। Hold a piece of thread in your hands, अपने हाथों में एक धागा लीजिए इस तरह से। Is it straight? क्या ये स्ट्रेट है? तो अभी ये स्ट्रेट है, यहाँ पर आप आंसर लिखेंगे यस। देखो बिल्कुल स्ट्रेट है, टाइट आपने पकड़ा है। Now bring your hands closer, अब दोनों हाथों को थोड़ा पास लेकर आइए। जब आप पास लेकर आएंगे तो आप देखेंगे धागा उतना सीधा नहीं रहेगा, थोड़ा ऐसा हो जाएगा। Is the thread straight now? क्या अब थ्रेड स्ट्रेट है, सीधा है? तो अब वो सीधा नहीं है, no. Now this is now standing, sleeping और स्लांटिंग लाइन। बताओ ये किस तरह की लाइन है? ये लाइन है यहाँ पर स्टैंडिंग, ये, ये लाइन है स्लीपिंग लाइन या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन। तो यहाँ पर आप लिखेंगे, लाइन के नाम लिख देते हैं साइड बाय साइड। ये स्लीपिंग लाइन है, स्लीपिंग, ये देखो बिल्कुल स्लीपिंग ऐसे। ये कर्व्ड लाइन है क्योंकि सीधी नहीं है, सो ये है कर्व्ड लाइन। उसके बाद ये है स्लांटिंग लाइन, तिरछी है ये। अगर थ्रेड को आप देखेंगे जैसे इस बच्चे ने पकड़ा है इस तरह से, तो ये है स्लांटिंग लाइन, स्लांटिंग, और ये क्योंकि बिल्कुल सीधा है ये है स्टैंडिंग लाइन, स्टैंडिंग या फिर इसको वर्टिकल लाइन भी बोलते हैं, ठीक है। इन चारों के नाम आप लिखेंगे, sleeping, curved, slanting, standing. Okay, next, now let us do, अब एक एक्टिविटी है, trace the missing vertical, horizontal, slanting and curved lines in the picture given below. इस पिक्चर में कुछ Lines मिसिंग हैं, कुछ वर्टिकल Lines हैं, कुछ हॉरिजॉन्टल Lines हैं, कुछ स्लांटिंग Lines हैं, कुछ कर्व Lines हैं। आपको उन्हें पूरा करना है, कंप्लीट करना है। तो देखो इस स्विंग में, इस झूले में ये लाइन मिसिंग है, तो पेंसिल से आप इसे कंप्लीट करेंगे ऐसे। ये कैसी लाइन है? ये एक वर्टिकल लाइन है, एक स्टैंडिंग लाइन है। फिर यहाँ पर भी ये स्टैंडिंग लाइन मिसिंग है, इसे आप पूरा करेंगे। फिर यहाँ पर ये कर्व्ड लाइन मिसिंग है, कर्व्ड, इसे आप कंप्लीट करेंगे। ये भी एक कर्व्ड लाइन है, इसे आप कंप्लीट करेंगे। फिर ये कैसी लाइन है? ये है एक स्लांटिंग लाइन, तिरछी लाइन है, सीधी है लेकिन टेढ़ी है। फिर ये है एक स्लीपिंग लाइन, इसे आप कंप्लीट करेंगे, स्लीपिंग लाइन। और कोई लाइन तो मिसिंग नहीं है, ठीक है। तो जो Lines मिसिंग है उन्हें आपको कंप्लीट करना है। Next, now let us play with dots. Dots के साथ खेलते हैं। Make new shapes with straight lines, vertical, horizontal and slanting. आपको वर्टिकल आप सीधी Lines यूज़ कर सकते हैं, स्लीपिंग Lines यूज़ कर सकते हैं और स्लांटिंग Lines यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको डिफरेंट शेप्स बनानी है, कर्व्ड Lines यूज़ नहीं करनी, ठीक है। तो देखो ये कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। इस तरह के पिक्चर्स आप ड्रॉ कर सकते हैं। ये स्लांटिंग लाइन बनाई, एक और slanting, standing, standing, sleeping, standing, standing, sleeping, house बन गया। फिर ये एक डक आपने बनाई है, slanting, sleeping, straight, sorry standing, फिर slanting, sleeping, slanting, then standing, slanting, sleeping, standing, sleeping, ठीक है। ऐसे ये एक बोट आप बना सकते हैं, हार्ट शेप बना सकते हैं। सिर्फ स्ट्रेट Lines यूज़ करनी है, लाइन सीधी हो सकती है स्टैंडिंग लाइन, ऐसे स्लीपिंग भी हो सकती है या फिर स्लांटिंग हो सकती है, लेकिन सीधी होनी चाहिए, कर्व नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये कुछ पिक्चर के एग्जाम्पल्स हैं जिन्हें आप जो स्पेस गिवन है आपकी बुक में उसमें ड्रॉ करेंगे, ठीक है। Next, now next is draw different figures with the help of curve lines. अब आपको यहाँ पर डिफरेंट फिगर्स ड्रॉ करनी है सिर्फ कर्व Lines को यूज़ करके, जैसे आप क्लाउड्स, रेनबो ये सब ड्रॉ कर सकते हैं। अब कोई भी स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन या फिर स्लांटिंग लाइन नहीं होनी चाहिए, सीधी लाइन कोई भी ना हो, सिर्फ कर्व Lines आपको यूज़ करनी है। जैसे ऊपर हमने सिर्फ स्ट्रेट Lines यूज़ की थी, कोई भी कर्व लाइन नहीं थी, यहाँ पर सभी कर्व Lines होंगी। तो रेनबो क्लाउड्स आप ड्रॉ कर सकते हैं, देखो इस तरीके से ये रेनबो बनाया आपने। कलर्स आपको पता होंगे रेनबो के, सेवन कलर्स होते हैं। सबसे पहले violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, विबग्योर, ठीक है। फिर ये सन आप ड्रॉ कर सकते हैं, इसमें भी आप देखेंगे कोई भी सीधी लाइन नहीं है, सभी कर्व Lines हैं। फिर ये क्लाउड्स आप ड्रॉ कर सकते हैं सिर्फ कर्व लाइन से, और ये रेन ड्रॉप्स आप बना सकते हैं, इसमें भी सभी कर्व Lines हैं, सीधी लाइन कोई नहीं है। इसमें इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेंगे, ये स्ट्रेट नहीं होनी चाहिए, कर्व्ड होनी चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट और क्या ड्रॉ कर सकते हैं आप? ये फिश आप ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें भी कोई स्ट्रेट लाइन नहीं है, कोई भी स्लीपिंग, स्टैंडिंग या स्लांटिंग लाइन, लाइन नहीं है, सभी Lines कर्व्ड हैं। देखो ऐसे, इससे ये भी कर्व्ड है, आइज भी कर्व्ड से बनी है, सर्कल है, ये भी कर्व्ड लाइन है, स्ट्रेट नहीं है कोई भी, और यहाँ पर भी ये कर्व्ड Lines हैं, ठीक है। ये आप बना सकते हैं। Then ये कुछ डिज़ाइंस आप बना सकते हैं, फ्लावर के डिज़ाइंस, या फिर ऐसे जो डॉट्स आपको दिए हैं उनके, उन्हें ज्वाइन करके इस तरीके से, या फिर ऐसे सर्कल्स बनाकर ये बाउल बना सकते हैं, या आई बना सकते हैं, दिया बना सकते हैं, ये मून बना सकते हैं, then ये बटरफ्लाई बना सकते हैं। इसमें भी सभी जो Lines हैं वो कर्व्ड है। देखो इसके विंग्स, ये भी कर्व लाइन से बने हैं। फिर ये सर्कल है, कर्व लाइन से, आइज भी कर्व्ड है, ये कर्व्ड है, फिर जो एंटीनाज हैं ये भी कर्व्ड है, ठीक है, सारी Lines कर्व्ड है, ठीक है। सो बहुत सी ड्राइंग्स हैं जो आप कर्व Lines को यूज़ करके ये जो गिवन स्पेस है आपको डॉट ग्रिड्स दिए हैं इसमें बना सकते हैं। Now let us do, फिर से एक्टिविटी है, make your own drawing using different types of line in the space given. Draw design with any two types of lines. कोई भी दो तरह की Lines आप यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर कोई ड्राइंग आपको बनानी है। मान लीजिए हम यूज़ करने वाले हैं स्टैंडिंग और स्लीपिंग Lines, कोई भी दो, या फिर स्टैंडिंग और स्लांटिंग भी आप कर सकते हैं। जैसे कि ये स्टार्स हमने बनाए हैं, अब इनमें कौन सी Lines यूज़ हुई है? ये स्लीपिंग लाइन है, ये भी स्लीपिंग लाइन है, फिर ये स्लांटिंग, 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 स्लांटिंग। तो इसमें हमने दो तरह की Lines यूज़ की है, स्लीपिंग और स्लांटिंग Lines. फिर जैसे ये ग्लास अगर आप बनाएंगे, इसमें ये कर्व लाइन है, ये भी कर्व्ड है, ये स्लांटिंग है, सीधी है लेकिन स्लांटिंग है, ये भी स्लांटिंग है, फिर कर्व्ड और कर्व्ड। तो इसमें Lines यूज़ हुई है कर्व्ड और स्लांटिंग Lines. या फिर ये शिप आप बना सकते हैं, इसमें कौन सी दो Lines यूज़ हुई है? ये स्लांटिंग लाइन है, slanting, sleeping, sleeping, slanting, slanting. तो इसमें हमने यूज़ की स्लांटिंग और स्लीपिंग Lines, सिर्फ दो तरह की Lines यूज़ की है। या फिर ऊपर जो माउंटेन्स दिए हैं, slanting, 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 slanting और ये एक स्लीपिंग। तो इसमें भी दो तरह की Lines हैं, स्लांटिंग और स्लीपिंग Lines. ये एक पूरी पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हैं उसमें। ये पूरी की पूरी जो पिक्चर है ये सिर्फ दो Lines को मिलकर बनी है, स्लीपिंग Lines और स्लांटिंग Lines एंड स्लांटिंग। अगर आप देखें ये पानी के लिए यूज़ की गई है, सारी स्लीपिंग Lines हैं, छोटी छोटी बहुत सी। यहाँ पर ये स्लीपिंग लाइन है, ये एक स्लीपिंग लाइन है, फिर ये स्लीपिंग, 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 और कुछ स्लांटिंग Lines हैं, जैसे ये एक स्लांटिंग लाइन है, स्लांटिंग, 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 ठीक है। तो ये बना है पूरा स्लीपिंग और स्लांटिंग Lines को यूज़ करके। इनमें से कोई भी पिक्चर आप उस बॉक्स में ड्रॉ कर देंगे।
यहाँ पर आगे draw design with any three types of lines. तीन तरह की Lines को यूज़ करके कोई भी डिज़ाइन बनाइए। सो कोई डिज़ाइन अगर आपको बनाना है इस तरीके से आप बना सकते हैं। यहाँ पर स्लीपिंग Lines हैं, देखो ये स्लीपिंग Lines हैं, स्टैंडिंग Lines भी हैं, ये कुछ स्टैंडिंग Lines हैं, बाकी स्लांटिंग Lines हैं। कोई भी कर्व लाइन यहाँ पर नहीं है, राउंड कोई सर्कुलर लाइन नहीं है जो स्ट्रेट ना हो। ये पूरा डिज़ाइन आप स्केल से बना सकते हैं। इसमें स्लीपिंग Lines होंगी, स्टैंडिंग Lines होंगी, कर्व Lines होंगी, या फिर इस तरीके से कोई डिज़ाइन बना सकते हैं जिसमें तीनों Lines हैं जो तीनों स्ट्रेट Lines हैं, कोई भी कर्व लाइन नहीं है। ये स्लांटिंग भी है Lines, ये स्लीपिंग है यहाँ पर, फिर ये स्टैंडिंग Lines हैं, कुछ सीधी Lines हैं, ये स्लांटिंग है, ये स्लीपिंग है, स्लांटिंग स्लांटिंग, ये स्लीपिंग Lines हैं, लेकिन कोई भी कर्व लाइन नहीं है। ठीक है, कोई डिज़ाइन आप बना सकते हैं या फिर इस तरह की कोई पिक्चर भी आप ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन उसमें सिर्फ तीन तरह की Lines यूज़ होनी चाहिए। जैसे इसमें कर्व Lines हैं, ये कर्व्ड है, ये भी कर्व्ड है, ये पूरा सर्कुलर है, यहाँ पर ये भी कर्व्ड है। उसके बाद इसमें स्टैंडिंग लाइन भी है, ये स्टैंडिंग लाइन है, ये स्टैंडिंग लाइन है, स्लांटिंग लाइन भी है, ये स्लांटिंग है, ये स्लांटिंग है, ये स्लांटिंग है, लेकिन कोई भी स्लीपिंग लाइन नहीं है, कोई भी ऐसी लाइन नहीं है जो ऐसे और बिल्कुल स्ट्रेट हो, हॉरिजॉन्टल लाइन हो। ठीक है, तो ऐसी कोई ड्राइंग भी आप बना सकते हैं। Now draw a design using all types of lines. अब सभी तरह की Lines को आपको यूज़ करना है। उसमें स्लीपिंग लाइन भी होनी चाहिए, स्टैंडिंग Lines भी होनी चाहिए, कर्व Lines भी होनी चाहिए और स्लांटिंग Lines भी होनी चाहिए। सो ये पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें स्टैंडिंग Lines भी है, ये स्टैंडिंग लाइन है, standing line, then slanting lines भी है, ये स्लांटिंग है, यहाँ पर ये स्लांटिंग है, स्लीपिंग Lines भी है, स्लीपिंग स्लीपिंग स्लीपिंग, और इसमें कर्व लाइन भी है, ये भी कर्व्ड है, बाउल में ये भी कर्व्ड है, ये कर्व्ड है, ये स्टैंडिंग लाइन है, स्लीपिंग लाइन है, स्टैंडिंग स्लीपिंग स्लीपिंग। ठीक है, या फिर ऐसे कोई पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हैं। ये कर्व लाइन है, यहाँ पर ये भी कर्व्ड है पूरा, ये स्लांटिंग लाइन है, slanting sleeping standing standing sleeping standing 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 sleeping curved. Okay, तो चारों तरह की Lines इसमें यूज़ हुई हैं। इन्हें आप यहाँ पर ड्रॉ करेंगे और इसी के साथ चैप्टर ओवर होता है। होपफुली अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching.